दोस्तों आपने टीवी इंडस्टरि में यूं तो अभिनेत्रीों को कई बार शादे रचाते देखा होगा पर रियल लाइफ में अभिनेत्रीों को शादे के जोडे में देखना उनके फैंस के लिए एक सपने जैसा होता है जहां फैंस के इसी सपने को अंकिता लुखंडे से लेकर एश्वर्या शर्मा और अश्रधार या जैसे अभिनेत्रियों ने पिछले साल पूरा भी किया तो वहीं इस साल भी दर्शकों की पसंदिदा अभिनेत्रिया उनके इस सपने को पूरा करने की तैयारी में है जी हां साल 2021 की तरह साल 2022 पे भी टीवी इंडस्री की कई मशूर अदकाराएं दुलहन बनते हुए नजर आने वाली है और इसी वज़े से आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको उनहीं अभिनेत्रियों से रूबरू कराने वाले हैं जो की साल 2022 में दुलहन बन शादी करने वाली है तो चलिए देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं और रूबरू होते हैं साल 2022 में दुलहन बनने वाली उनहीं अभिनेत्रियों से नमबर वन तेजस्वी प्रकाश इस लिस्ट में सबसे पहला नाम शुमार है अभिनेत्री तेजस्वी प्रकाश का जो कि वर्तमान में बिग बॉस 15 में नजरा रही है और जैसा कि सभी जानते हैं शो में इनका करन कुंद्रा के साथ काफी स्ट्रॉंग रिलेशन्शिप बन च करेंगे और इसी वज़े से तेजस्वी इस साल हमें दुलहन बनती हुई नजरा सकती है नमबर टू शिवांगी जोशी ये रिष्टा क्या कहलाता है के बाद बालिका वधु टू से मशूर होने वाली शिवांगी जोशी भी उनहीं अभिनेत्रियों में से एक है जो कि काफ लाइफ को सेटल करने के तयारी कर रही है और इसी वज़े से इनका नाम भी 2022 में शादी वाली अभिनेत्रियों में शुमार है नमबर त्री करिश्मा तन्ना टीवी इंडस्री की नागिन अभिनेत्री करिश्मा तन्ना भी हमारे इस लिस्ट में शामिल है और जैसा कि सभी जानते हैं करिश्मत तन्ना ने बीते दिनों अपने बॉइफरेंड वरुन भंगेरा से इंगेजमेंट करके जाहिर कर दिया था कि आने वाले कुछ महिनों में ये शादी करके अपना घर बसाने वाली है जहां खबरे हैं कि ये फरवरी की पांच तारी को वर 2022 में दुलहन बनने वाली अभिनेत्रियों में शुमार है आपको बता दी अपने कोस्टार रोहित सूचन्ती को डेट कर रही है जिनके साथ इनका रिलेशन्शिप कुछ ही समय में काफे स्टॉंग हो चुका है जहां खबरे तो ये भी है कि इन दोनों के पेरेंट्स भी इन अनुपमा शो में नंदिनी के किरदार को निभाने वाली अभिनेत्री अंगा भूसले टीवी इंडस्ट्री की मशूर अभिनेत्रियों में शुमार हो चुकी है जिन्होंने अपने इस शो से हर किसी को बेहद इंप्रेस कर दिया है तो वही रियल लाइफ में भी ये अपनी पर्सनल लाइफ को शादी करके जल से जल्द सेटल करना चाती है तब ही तो खबरे हैं कि ये भी इस साल शादी करके घर बजानी वाली है साथ निभाना साथिया और बिग बॉस जैसे शो से मशूर देवोलीना भटाचारिय भी उन्हीं अभिनित्यों में शुमार है जो के साल 2022 में शादी रचाने वाली है जहां इन्होंने खुद ही एक इंटर्व्यू में बताय था कि ये और इनके पार्टनर लंबे समय से ही शादी के प्लानिंग कर रहे हैं जहां इनके शादी साल 2021 में होने वाली थी पर कुरोना के चलते इन्होंने इसे आगे पोस्ट पोन कर दी और इसी वज़े से ये साल 2022 में शादी करके घर बसाएंगे तो दोस्तों इन सभी अभिनेत्रियों में से आप किसकी शादी के लिए सबसे ज़ादा एक्साइटेड है आप हमें अपनी राइ कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें